Hello viewers, welcome to my channel StUdY MeNToR। आज हम करने जा रहे हैं INDIA STATICS GK का पार्ट 30। इससे पहले हमने INDIA STATICS GK के 12 पार्ट पहले कर लिए हैं, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हैं। अगर आपने मेरे वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लीज़ उनको ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि ये सिर्फ पंजाब के competitive exam के लिए ही ज़रूरी नहीं है, बल्कि इंडिया के सेंट्रल लेवल के एग्ज़ाम के लिए, जैसे कि बैंकिंग, रेलवे, एसएससी, किसी भी तरह के एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि ये इंडिया की स्टैटिक जीके है। इसमें हमने इंडिया के बारे में नेशनल सिंबल्स, अवार्ड्स, इंडिया के करंट हुज हुज जैसे कि current PM of India, president, vice president, army chief, cabinet ministry of India, ठीक है, इससे रिलेटेड हमने काफ़ी क्वेश्चंस विद ट्रिक्स कर लिए हैं, अवार्ड्स कर लिए हैं, जैसे कि national civilian award, military gallantry awards, national sports award, ठीक है, लिटरेरी अवार्ड, ठीक है, जो काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपसे रिलेटेड वो हमने कर लिए हैं। उसके बाद हमने वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स भी कंप्लीट कर ली हैं, ठीक है, जैसे कि आपको पता ही होगा अब हमने स्टार्ट किए हुए हैं First in India male, ठीक है। अगर आपने मेरी वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लीज़ उनको ज़रूर देख लीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, ताकि इससे रिलेटेड और वीडियो भी आए तो आपको साथ के साथ पता चल जाए, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि जो स्टूडेंट्स competitive exam की तैयारी कर रहे हैं उन तक ये वीडियो पहुंच सके, ठीक है। अब हम आज करने जा रहे हैं, जैसे कि आपको पता ही होगा कि हमने फर्स्ट 50 क्वेश्चंस INDIA STATICS GK से रिलेटेड कर लिए हैं, आज हम उससे नेक्स्ट क्वेश्चंस करने जा रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास है 51 नंबर क्वेश्चन, जो कि है India's first minister to resign from union cabinet. India first minister to resign from union cabinet. Union cabinet से कौन से फर्स्ट मिनिस्टर हैं जिन्होंने रिजाइन किया? Very very important, that is Shyama Prasad Mukherjee. कब रिजाइन किया? That is on 1950। Very very important, India's first minister to resign from union cabinet, that was Shyama Prasad Mukherjee on 1950। ये ईयर भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है, प्लीज़ इसको भी नोट कर लीजिए, क्योंकि कई बार एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। First minister to resign from union cabinet, that is Shyama Prasad Mukherjee on 1950। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है फर्स्ट एशियन गेम्स ऑर्गेनाइज्ड कब की गई और कहाँ पर की गई? Very very important. First Asian Games कब की गई? इन 1951। 1951 कहाँ पर? दैट इज ऑन दिल्ली। कौन सा प्लेस में, कहाँ पर? That is on Delhi. First in Asian Games organised in India on at Delhi in 1951। Very very important. ठीक है, अब नेक्स्ट है हमारे पास India first election commissioner, that is also very very important. Election commissioner very very important, ये करंट में भी इम्पोर्टेंट है और इंडिया के फर्स्ट में भी इम्पोर्टेंट है। India first election commissioner that is Sukumar Sen, very very important. Sukumar Sen, India first election commissioner that was Sukumar Sen, very very important. Next है first Muslim president of Indian National Congress. First Muslim president of Indian National Congress that is Badruddin Tyabji, very very important. Badruddin Tyabji, first Muslim president of Indian National Congress that was Badruddin Tyabji. I hope video आपको अच्छी लग रही होगी, आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें क्योंकि ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इससे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चंस एग्जाम में ज़रूर पूछे जाते हैं। स्टैटिक जीके इंडिया की बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर ध्यान से देखें और जो ये क्वेश्चन मैं आपको करवा रही हूँ प्लीज़ इनको कॉपी पे नोट कर लीजिए, नोट्स तैयार कर लीजिए, ताकि जब आपका कोई एग्ज़ाम आए तो डायरेक्ट आप वहाँ से रिवीजन कर लें। और अगर मैं आपको कोई ट्रिक या जिससे रिलेटेड मैं आपको बता देती हूँ कि किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनको भी साथ में आप नोट कर लीजिए कि किस तरह से रिलेटेड क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं। एक दो बार अगर एक बार में आपको क्लियर नहीं होती है प्लीज़ इसको दो बार देख लीजिए, तीन बार देख लीजिए और साथ में इसको नोट जरूर कर लीजिए। तो कौन सा था हमारे पास question? First Muslim president of Indian National Congress is Badruddin Tyabji, Badruddin Tyabji. Next is very very important, ये क्वेश्चन पॉलिटिक्स में भी पूछा जाता है, स्टैटिक्स में भी पूछा जाता है। जो पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट का एग्जाम होता है उसमें भी ये वाले क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जरूर पूछा जा सकता है कि first chief justice of India, very very important, justice Hiralal J Kania. First chief justice of India that is Hiralal J Kania, Hiralal J Kania, very very important. ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास first person to submit the proposal of independence, Indian independence in Congress session. First person to submit the proposal of Indian independence in a Congress session, that was Hasrat Mohani. Hasrat Mohani, first person to submit the proposal of Indian independence in a Congress session, that was Hasrat Mohani. Very very important. India's first university Nalanda university, that is very very important. अभी मैंने आपको कल की वीडियो में मैंने आपको करवाया था ना कि इंडिया फर्स्ट ओपन यूनिवर्सिटी कौन सी थी, इसका मेरे को आंसर कमेंट बॉक्स में चाहिए। इंडिया फर्स्ट ओपन यूनिवर्सिटी कौन सी थी, इसका आंसर प्लीज़ कमेंट बॉक्स में, अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ उसको देख लीजिए, आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था, अब भी बता रही हूँ, इससे इस तरह से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं, क्योंकि वो जो एग्जामिनर होता है वो नालंदा यूनिवर्सिटी भी डाल देगा और आंध्र प्रदेश ओपन यूनिवर्सिटी भी डाल देगा, आंध्र प्रदेश यूनिवर्सिटी सीधा लिख देगा। तो जिस तरह से आप कंफ्यूज हो जाओगे कि ये वाली हो सकती है, ये भी है, तो प्लीज़ आपको कंफ्यूज नहीं होना है। इसीलिए मैं आपको बार-बार कह रही हूँ कि वीडियो को ध्यान से सुने। ये जो आपको मटेरियल है ये तो कहीं से भी मिल जाएगा, बट मैं आपको इस तरह से बता रही हूँ कि किस तरह से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, किस तरह से स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं। तो प्लीज़ इन सारी चीज़ों को नोट कर लेना कि इंडिया की फर्स्ट ओपन यूनिवर्सिटी कौन सी है और इंडिया की फर्स्ट यूनिवर्सिटी कौन सी है, ये दोनों क्वेश्चन अलग हैं। तो ये कौन सा है, Nalanda university, very very important. इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है first Indian to climb Mount Everest without oxygen. ठीक है, very very important, first Indian to climb Mount Everest without oxygen. इस चीज का भी आपको ध्यान में रखना है, without oxygen cylinder, that is Sherpa Phu Dorji. Sherpa Phu Dorji, first Indian to climb Mount Everest without oxygen cylinder, that was Sherpa Phu Dorji. हो गया क्लियर। नेक्स्ट देखें अब हम, नेक्स्ट है हमारे पास first foreign recipient of Bharat Ratna, very very important. Bharat Ratna award से रिलेटेड, जैसे कि मैंने आपको जब भारत रत्न अवार्ड या और भी national civilian award, gallantry award, sports award, जो भी अवार्ड्स आपको करवाए थे, इंटरनेशनल अवार्ड्स भी, तो मैंने आपको बताया था कि ये क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, किस तरह से भी अवार्ड से रिलेटेड क्वेश्चन काफ़ी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो first foreign recipient of Bharat Ratna Khan Abdul Ghaffar Khan.
खान अब्दुल गफर खान। ठीक है, very very important. First foreign recipient of Bharat Ratna that was Khan Abdul Ghaffar Khan. Very very important. First Indian recipient of Nobel Prize in economics. ठीक है, हमने मेडिकल साइंस वाला भी कर लिया है, साइंटिस्ट फिजिक्स वाला भी कर लिया है। अब क्वेश्चन है इकोनॉमिक्स से रिलेटेड, किसे दिया गया first Indian recipient of Nobel Prize in economics? That was doctor Amartya Amartya Sen. Doctor Amartya Sen, very very important. Next है हमारे पास first army institute of information technology. First army institute of information technology founded. First army institute of information technology founded Hyderabad. कहाँ पे है? Hyderabad. Very very important, very very important. First army institute of information technology founded at Hyderabad. That was very very important. अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। किसी भी एग्ज़ाम में जो ये पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट के एग्ज़ाम होते हैं उनमें ये क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है, कई बार रिपीट हुआ हुआ है ये वाला question. Test tube baby of India, test tube baby of India that is Indira और बेबी हर्षा। ये दोनों नाम आपको याद रखने हैं। बेबी हर्षा एग्जाम में मोस्टली पूछा जाता है, बट इंदिरा भी पूछा गया हुआ है, तो ये दोनों नाम ही आपको याद रखने हैं। Test tube baby of India that was Indira, baby Harsha. Very very important, please इनको आप नोट कर लीजिए, याद कर लीजिए, आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर आपको मेरी वीडियो बेनिफिशियल लग रही है, इम्पोर्टेंट लग रही है, अच्छी लग रही है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास first Indian pilot. First Indian pilot J R D Tata 1929। First Indian pilot J R D Tata on 1929। First Indian to reach Antarctica, ठीक है, very very important. First Indian to reach Antarctica, ठीक है, कौन है? लेफ्टिनेंट रामचरण 1960 में अंटार्कटिका पहुंचे थे। First Indian to reach Antarctica lieutenant Ramcharan, Ramcharan at 1960, on 1960। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है उसके बाद हमारे पास first post office open in India. Post office India में कब ओपन हुआ? कोलकाता में ओपन हुआ 1727 में। फर्स्ट पोस्ट ऑफिस कहाँ पर और कब ओपन हुआ? Very very important. First post office कब?
ओपन हुआ और कहाँ पर ओपन हुआ? कोलकाता में 1727 में। कोलकाता में 1727 में। इस तरह से रिलेटेड, रेलवे से रिलेटेड भी क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं कि फर्स्ट रेलवे ट्रैक कौन सा, कहाँ पर ट्रेन चली, कब चली, ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसी तरह से first post office open in India that was Kolkata 1727। ठीक है, अब नेक्स्ट है हमारे पास first deputy PM of India, deputy prime minister of India that is Sardar Vallabhbhai Patel. Sardar Vallabhbhai Patel first deputy PM of India that was Sardar Vallabhbhai Patel. First deputy PM of India that was Sardar Vallabhbhai Patel. First Indian PM of resign from office Morarji Desai. First Indian PM to resign from office that was Morarji Desai. First deputy PM कौन से थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। और फर्स्ट इंडियन प्राइम मिनिस्टर जिन्होंने कि रिजाइन दिया था that was Morarji Desai. ये दोनों क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं प्लीज़, क्योंकि वही जैसे कि मैं आपको बार-बार कह रही हूँ कि इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कंफ्यूज हो जाते हैं, जो ऑप्शन इस तरह से बनाए होते हैं कि वो किसी ना किसी का आंसर होता है, स्टूडेंट ने वही याद किए होते हैं, तो उसमें कंफ्यूजन क्रिएट होती है। इसलिए मैं बार-बार रिपीट कर रही हूँ कि प्लीज़ इनको नोट कर लीजिए, एक दो बार वीडियो सुनिए, एक दो बार इनको जो आपने नोट किए होंगे उनको पढ़ेंगे तो आपको ऑटोमेटिकली याद रहना शुरू हो जाएंगे। ठीक है, और किसी भी एग्ज़ाम के लिए ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, चाहे कोई पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट का एग्ज़ाम है, रेलवे के, बैंकिंग के, यूपीएससी के, एसएससी के, चाहे किसी भी लेवल का एग्ज़ाम है, उनके लिए ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ठीक है, तो नेक्स्ट है हमारे पास first Indian PM to lose an election. First Indian prime minister to lose an election that was Indira Gandhi. कौन थी? इंदिरा गांधी। इंपॉर्टेंट है, first Indian prime minister to lose an election that was Indira Gandhi. Next है first president of India to die in office. First president of India to die in office Zakir Hussain, that was Doctor Zakir Hussain. First president of India to die in office that was Doctor Zakir Hussain. Very very important. अब नेक्स्ट है हमारे पास that was also very very important, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, first man to climb Mount Everest twice.
कौन है? First man to climb Mount Everest twice. ये अब देख लो क्वेश्चन किस तरह से है। नेक्स्ट है first Indian to reach South Pole, North Pole. ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, प्लीज़ इनको नोट कर लीजिए क्योंकि हल्का जैसे कि यहाँ पे नॉर्थ पोल आ जाए तो इसका आंसर और बन जाता है माउंट एवरेस्ट, ठीक है। काफ़ी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके लिए, प्लीज़ नोट कर लीजिए। First man to climb Mount Everest twice, Nawang Gombu, Nawang Gombu. First man to climb Mount Everest twice, Nawang Gombu, ठीक है। अब उसके बाद हमारे पास क्वेश्चन है first Indian to reach the South Pole, ठीक है, कौन है? Colonel I K Bajaj. First Indian to reach the South Pole that was Colonel I K Bajaj. Colonel I K Bajaj. First Indian to reach the South Pole that was Colonel I K Bajaj. उसके बाद हमारे पास क्वेश्चन है first Indian recipient of Oscar award. Oscar award किससे रिलेटेड है? फिल्म इंडस्ट्री से रिलेटेड है। First Indian recipient of Oscar award Bhanu Athaiya. Athaiya. First Indian recipient of Oscar award that was Bhanu Athaiya. That was Oscar award किससे रिलेटेड है? फिल्म इंडस्ट्री से रिलेटेड है। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है कि ये किससे रिलेटेड है? फिल्म इंडस्ट्री से रिलेटेड है। किसे फर्स्ट इंडियन फर्स्ट इंडियन रिसिपिएंट कौन है ऑस्कर अवार्ड के? भानु आथ्या, भानु आथ्या। अब नेक्स्ट है हमारे पास first American president to visit India. First American president to visit India that was Dwight David Eisenhower. First American president to visit India, कौन से अमेरिकन प्रेसिडेंट थे जिन्होंने इंडिया में फर्स्ट टाइम आए थे? ठीक है, कौन से थे? Dwight David Eisenhower, Eisenhower, Dwight David Eisenhower, ठीक है। फर्स्ट अमेरिकन प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट कौन से थे जिन्होंने इंडिया, कौन थे जो इंडिया आए थे? Dwight David Eisenhower. उसके बाद क्वेश्चन है हमारे पास first British prime minister to visit India. First British prime minister to visit India that was Harold Macmillan. अब ये ब्रिटिश, ये देखो जैसे कि मैं आपको बोल रही हूँ कि क्वेश्चन एक जैसे होते हैं, यहाँ पे है अमेरिकन प्रेसिडेंट जो इंडिया में आए थे और यहाँ पे है ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर जो इंडिया में आए थे फर्स्ट, ठीक है, तो वो है डेविड आइजनहावर, ये है Harold Macmillan, Harold Macmillan. Please इनको आप याद कर लीजिए, अमेरिकन डेविड, अमेरिकन डेविड और ब्रिटिश मैकमिलन, ब्रिटिश मैकमिलन, ठीक है, इस तरह से आप इसको याद कर लीजिए। British prime minister to visit India that is Harold Macmillan, very very important.
ठीक है, अब नेक्स्ट है हमारे पास first Indian author to get Anderson award. First Indian author to get Anderson award that is Ruskin Bond. First Indian author to get Anderson award that was Ruskin Bond. Very very important. First Indian award to get Anderson award that was Ruskin Bond. ठीक है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, प्लीज़ इसको आप नोट कर लीजिए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास first Indian to win world billiard trophy. First Indian to win world billiards trophy, ठीक है, किसे मिली? That is, that was Wilson Jones. First Indian to win world billiards trophy that was Wilson Jones. Wilson Jones. उसके बाद आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है first Indian space tourist. First Indian space tourist that was Santosh George. First Indian space tourist that was Santosh George. Very very important. First Indian space tourist that was Santosh George. ठीक है, मैंने आपको सारे जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं सारे क्वेश्चंस आपको करवा दिए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, इम्पोर्टेंट लगी है, आपके लिए बेनिफिशियल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इससे रिलेटेड मैं और वीडियो जो भी आए आपको साथ के साथ नोटिफिकेशन आ जाए, आपको पता चल जाए। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो स्टूडेंट्स competitive exam की तैयारी कर रहे हैं उन तक ये वीडियो ज़रूर पहुंच सके। Thank you.